Supreme Court ने Jammu Kashmir से संविधान के अनुच्छेद 370 को हटाने के पक्ष में फैसला सुनाया। हालाँकि, न्यायमूर्ति संजय किशन कौल पहले ही एक अलग फैसला पढ़ चुके हैं। अनुच्छेद 370 को निरस्त करने पर सहमति जताते हुए उन्होंने कुछ अलग टिप्पणियाँ की। Justice sanjay kishan kaul ने Jammu Kashmir में मानवाधिकार उल्लंघन की जाँच के लिए एक विशेष समिति के गठन की सिफारिश की, जो Jammu Kashmir से संविधान के अनुच्छेद 370 को हटाए जाने के मामले में Supreme Court की पाँच सदस्यीय संविधान पीठ में शामिल थे। उन्होंने अलग फैसला सुनाया। जस्टिस कौल ने 80 के दशक में Kashmir में चरम पर पहुँची अलगाववाद की समस्या का जिक्र किया। इसीलिए कश्मीरी पंडितों का देश के अन्य हिस्सों में पलायन हुआ, इसका भी जिक्र किया गया है। उन्होंने यह भी कहा कि जब वे उस इलाके में गए तो उन्हें लोगों का दर्द महसूस हुआ। उन्होंने कहा, सेना राज्य के दुश्मन से लड़ने के लिए है। किसी राज्य में कानून व्यवस्था बनाए रखना सेना का उचित काम नहीं है। लेकिन वह अजीब समय था। सेना की तैनाती Jammu Kashmir में पर असर पड़ा। सेना ने राज्य की अखंडता की रक्षा करने और विदेशी घुसपैठ को रोकने के लिए जो किया, उसकी कीमत राज्य के पुरुषों, महिलाओं और बच्चों को चुकानी पड़ी। जस्टिस कौल ने कहा, आगे बढ़ने के लिए घावों को भरने की जरूरत है। लोगों ने पीढ़ियों तक कष्ट सहा है और घावों को भरने के लिए पहले कदम के रूप में राज्य और उसके अंगों को नियमों के उल्लंघन को स्वीकार करना होगा। उन्होंने यह भी कहा, कम से कम 1980 के दशक से राज्य और अन्य लोगों द्वारा किए गए मानवाधिकार उल्लंघनों को उजागर करने और जांच करने के लिए निष्पक्ष तथ्य और मैं अनुशंसा करता हूं समन्वय समिति का गठन। साथ ही समिति इस मुद्दे को हल करने के लिए विभिन्न तरीकों की सिफारिश करेगी।